हस्देव अरणने में कोल ब्लॉक के विरोध के बीच मुख्यमंत्री हुपेश बगेल ने तीन प्रस्तावित कोईला ख़दानों पर रोक लगा दी है जन भावनाओं को देखते हुए हस्देव अरणने शेत्र के परसा कोल ब्लॉक के एक्स्टेंशन तथा पेंडर की कोल ब्लॉक से कोईला ख़दान की अनुमती नहीं देने की सैमती मुख्यमंत्री ने दी है मुख्यमंत्री हुपेश बगहिल से चर्चा के बाद स्वास्मंती टीस्थी देव ने शुक्रवार को अंबिकापूर में पत्रकारों से चर्चा के दवरान ये जानकारी दी स्वास्मंधी टीसी देव ने बताया कि परसा इस्ट केते बासेन पी इसी के बी कोल ब्लॉक से विती चरण के कोईला उत्खनन के लिए ग्रामिडों में ही एक राय नहीं है इसलिए वे तटस्त हैं किसी एक का समर्थन करना न्याय संगत नहीं है कोल ब्लॉक को लेकर स्वास्मंधी टीस दियुदे ने इस तरह की प्रतिक्रिया दी एक असमंजस की स्थिति बन गई थी क्योंकि ऐसा लग रहा था कि रपक आंदूलन है और जन सालाब जन मत एक तरफ है कि आगे काम नहीं होना चाहिए मैं भी वहां गया था मैंने भी अपनी बात वहां रखी थी कि गाउवालों की राय के अनुसार ही काम होना चाहिए और मैं आगे खड़ा रहूँगा कभी ऐसी परिसिती आएगी उसमें दिक्कत नहीं होगी उसमें भी मुख्यमंत्री जी से बात भी थी और मुख्यमंत्री जी ने भी ये कहा था कि नए कोई मैंस की एरिया में जाने की बात नहीं है गाउवाले नहीं चाहेंगे तो वहां पर मैंस चालू काम नहीं होगा जो वर्किंग माईन एक थी माईन नंबर 15, 17, 18 इसमें गाउवालों का लगभग 90 परसेंट अपन माने की उनकी सहमती नहीं है देने की उस पे काम नहीं चालू करने की मुख्यमंत्री जी ने भी सहमती दी है अपना विचार दिया है जो चालू माईन थी जो रुख गई इस आंदूलन के चलते नए छेत में और ना खुला जाए ये एक अलग मांग थी जो चल रही थी माईन उसको भी रुख दिया गया ये अलग बात हो गए तो वहां के भी गाउवालों से मैंने जब बात की आएगी ना मैं माईन बंद कराना वाला हूँ ना माईन खोलने वाला हूँ मैं लोगों की राय को आगे रखने वाला हूँ मैं अगर जन प्रतिनी धी हो तो जो लोगों की राय आएगी मैं उसको आगे रखोंगा और आज जो राय है जो पुरानी माईन चल रही थी उस छे के भी हो सकते हैं लेकिन 130 उस एरिया के लोग उन्हेंने संख्या बताई